इस वीडियो में स्टूडेंट्स हम ऑर्बिटल का जो कंसेप्ट है वो सीखेंगे कि केमिस्ट्री में ऑर्बिटल किसको कहते हैं और इसका जो डिफिनीशन है वो हम सीखेंगे। इससे पहले स्टूडेंट्स हमने क्या सीखा, ऑर्बिट और शेल किसको कहते हैं और फिर इसमें सब शेल्स क्या होते हैं। अब ऑर्बिटल का जो डिफिनीशन है स्टूडेंट्स वो इस तरह है कि न्यूक्लियस के अराउंड थ्री डायमेंशनल स्पेस जिसमें इलेक्ट्रॉन फाइंडिंग के चांसेस ज़्यादा हो, जिसमें इलेक्ट्रॉन होने के चांसेस ज़्यादा हो, उसको हम क्या कहते हैं, ऑर्बिटल। या शेल किसको कहते हैं स्टूडेंट्स, न्यूक्लियस के अराउंड वो सर्कुलर एरिया जिसमें इलेक्ट्रॉन होने के चांसेस ज़्यादा हो, उसको हम शेल और ऑर्बिट कहते हैं, ठीक है, जिसको हमने पहले डिफाइन किया था। अब ऑर्बिटल का जो डिफिनीशन है वो लिख देते हैं। डिफिनीशन किस तरह है स्टूडेंट्स, देखिए, the three dimensional, three dimensional three D की कॉन्सेप्ट को मैं आपको सिखा देता हूँ स्टूडेंट्स। ये जो पेज आपको नज़र आ रहा है ये क्या है, ये है टू डी, ठीक है, एक है एक्स और एक क्या है वाई। थ्री डी में हमारे साथ ये अब देखें स्टूडेंट्स ये क्या है, ये है एक्स टू डी, ठीक है। अब इसके साथ अगर ये आ जाए तो ये हमारे साथ क्या है, इसको हम कहते हैं थ्री डी, ठीक है, ये क्या है थ्री डी, सही है। सो थ्री डायमेंशनल स्पेस हमारे साथ क्या होता है, स्पेस होता है। अब देखिए इसकी डिफिनीशन लिख देते हैं, द थ्री डायमेंशनल जिसको हम थ्री डी कहते हैं, space around So definition students किस तरह हुआ कि the three dimensional space around the nucleus where probability of finding electrons is maximum is called what, is called an orbital, ठीक है, कि न्यूक्लियस के अराउंड थ्री डायमेंशनल स्पेस जिसमें इलेक्ट्रॉन फाइंडिंग की चांसेस ज़्यादा हो उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे ऑर्बिटल। नेक्स्ट पॉइंट ये है स्टूडेंट्स कि एक ऑर्बिटल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, टू इलेक्ट्रॉन, ठीक है।
तो an orbital can accommodate just, ठीक है, टू इलेक्ट्रॉन्स। एक ऑर्बिटल के अंदर टू इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं होते इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। जिस तरह हमारे साथ सब शेल में स्टूडेंट्स एक होता है एस सब शेल, ठीक है, एक क्या होता है एस सब शेल। एस सब शेल के अंदर कितने ऑर्बिटल्स होंगे students? Only one, only one orbital, ठीक है students, is only one orbital which is S, ठीक है, which is S. So इसका ये मतलब हुआ स्टूडेंट्स कि इसमें जो एक ऑर्बिटल है ये ऑर्बिटल भी है और ये सब शेल भी है, ठीक है। It's mean that S is subshell as well as an orbital, ठीक है। सो S जो है स्टूडेंट्स ये क्या है, S सब शेल में हमारे पास एक ऑर्बिटल होगा जो S है, ये S जो है स्टूडेंट्स ऑर्बिटल ये सब शेल भी है और ये ऑर्बिटल भी है, ठीक है। S सब शेल के अंदर एक ऑर्बिटल होगा जो कि सब शेल भी है और ऑर्बिटल भी है। अब नेक्स्ट है स्टूडेंट्स P। इसी तरह स्टूडेंट्स जो S सब शेल में ऑर्बिटल है S, इसका जो शेप है वो क्या होगा, स्फेरिकल शेप, ठीक है। S orbital has spherical shape, ये इसका S orbital का शेप हो गया। नेक्स्ट है स्टूडेंट्स P orbital.
इसी तरह स्टूडेंट्स पी सब शेल के अंदर कितने ऑर्बिटल्स होंगे? हैज थ्री ऑर्बिटल्स, ठीक है। P sub shell has three orbital which is px, py and pz and pz. So P subshell के अंदर three orbital which is px, py and pz. S subshell के एक अंदर एक orbital which is s और इसका शेप स्फेरिकल। अब इसके जो शेप्स होंगे स्टूडेंट्स, इसके शेप को देखें। Px का जो शेप है स्टूडेंट्स, Px का वो इस तरह होगा। ये हमारे साथ है क्या, एक्स वाई प्लेन। अब Px का जो शेप है वो इस तरह होगा, ठीक है, इस एक्स लाइन में ये इसका शेप होगा, ये Px का शेप है। इस तरह Py का जो शेप है स्टूडेंट्स वो इस तरह होगा। ये है एक्स वाई प्लेन, ठीक है, इसी तरह ये और ये, ये Py का शेप, ये Px का, ये Py का। अब PZ का जो शेप है स्टूडेंट्स वो इस तरह होगा। ये एक्स वाई प्लेन, ठीक है, इसमें ये शेप होगा, इस तरह ये शेप होगा, ठीक है। सो ये PZ का शेप हो गया, सही है। सो ये था पी सबशेल के अंदर जो ऑर्बिटल है three orbital which is P X, P Y, P Z, ये इसके शेप हो गए। नेक्स्ट क्या है स्टूडेंट्स, डी सबशेल, ठीक है, डी सबशेल। अब डी सबशेल के अंदर जो ऑर्बिटल्स है स्टूडेंट्स वो कितने हैं, वो है five. D subshell has five orbital which is, देखिए अब देखिए स्टूडेंट्स, एक है डी एक्स वाई, दूसरा है स्टूडेंट्स क्या डी वाई जेड, तीसरा है D x Z, fourth number है स्टूडेंट्स क्या D x square Y square और फिफ्थ नंबर है डी जेड स्क्वायर, या इसको इस तरह, सही है। सो डी सबशेल के अंदर कितने ऑर्बिटल्स, फाइव, Which is d x y, d y z, d x z, d x square y square and d z square. इस तरह पी के अंदर कितने थे? थ्री, ठीक है, which is p x, p y, p z, S के अंदर एक ऑर्बिटल। अब स्टूडेंट्स जो डी सब शेल है इसके अंदर कितने ऑर्बिटल्स होंगे? फाइव ऑर्बिटल्स, ठीक है, d x y, d y z, d x z और d x square y square और d z square. D x y का जो शेप होगा स्टूडेंट्स वो इस तरह होगा, ठीक है, वो इस तरह है। ये डी एक्स वाई का शेप हो गया। इस तरह नेक्स्ट जो है स्टूडेंट्स डी वाई जेड, इसका शेप किस तरह होगा इस ऑर्बिटल का? तो इसका जो शेप है स्टूडेंट्स वो इस तरह होगा। इसमें ये जो लाइन है स्टूडेंट्स ये आप देखें, ये जेड वाला लाइन इस तरह होगा, ठीक है। नेक्स्ट है डी वाई जेड, इसका जो शेप है वो इस तरह होगा, ये वाला डी वाई जेड। अब ये इसमें फर्क ये होगा, ठीक है, इधर किधर इसमें ये जो लाइन जो जेड वाला लाइन है ये, ठीक है। अब इधर जो शेप होगा ऑर्बिटल का वो इस तरह होगा, ठीक है, ये इसमें इस तरह होगा, ये होगा और ये, ठीक है, ये लाइन इस इधर ये दरमियान में इधर था, इधर ये साइड पे है, ठीक है। इस तरह नेक्स्ट जो है शेप वो है d x y z. D x y z का जो शेप होगा, डी एक्स जेड का जो शेप होगा स्टूडेंट्स वो इस तरह होगा। देखिए अब इधर सारा जो फर्क है ये इस लाइन का है, ठीक है, ये जो पिंक लाइन आपको नजर आ रहा है ये इसका है। अब इधर देखें, इसमें ये लाइन जो है जेड वाला ये इस तरफ होगा। अब इधर हमारे साथ स्टूडेंट जो शेप बनेगा वो इस साइड पे बनेगा। इधर देखिए ये, ये इस तरफ होगा, ठीक है, और ये अब इस तरफ होगा। इसमें इधर था ये और इस तरफ, इसमें ये इधर है और इस तरफ, ठीक है। तो ये इसमें फ़र्क है। ये है डी वाई जेड और ये है डी एक्स जेड। नेक्स्ट जो शेप है स्टूडेंट्स वो क्या है, d x square y square.
D x square और वाई स्क्वायर, इसका जो शेप है स्टूडेंट्स वो इस तरह होगा। ये जो शेप है, ठीक है, ये इस तरफ होगा और ये जेड जो लाइन है ये ए इस तरह होगा। तो ये शेप हो गया D x square Y square. Last number shape D Z square, इसका शेप इस तरह होगा, एक ही लाइन में ये डी एक्स जेड स्क्वायर का शेप हो गया। इसी तरह स्टूडेंट्स एफ सब शेल के अंदर कितने ऑर्बिटल्स होंगे? एफ सब शेल के अंदर जो ऑर्बिटल्स है वो कितने हैं? वो है सेवन, ठीक है। So F sub shell has seven orbitals, ठीक है। इसमें कितने ऑर्बिटल्स है एफ के अंदर, सब शेल के अंदर सेवन। सो ये था स्टूडेंट्स। और इसकी जो शेप है और साइज ये क्या है, ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, ठीक है। सो इधर ये मेंशन इस तरह स्टूडेंट्स एफ सब शेल के अंदर जो सेवन ऑर्बिटल्स है इसकी नेम्स और शेप जो है वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। सो इसको इधर ही रहने देते हैं, इधर इतना काफ़ी है, ठीक है। तो ऑर्बिटल का टॉपिक जो है स्टूडेंट्स आज हमने ये सीखा कि ऑर्बिटल हम किसको कहते हैं। डेफिनेशन ऑफ ऑर्बिटल जो था स्टूडेंट्स वो किस तरह था कि the three dimensional space around the nucleus, nucleus के अराउंड जो थ्री डायमेंशनल स्पेस है एक्स वाई एंड जी, इसमें जो इलेक्ट्रॉन फाइंडिंग की चांसेस ज़्यादा होते हैं तो इसको हम ऑर्बिटल्स कहते हैं। अब हमारे साथ स्टूडेंट्स सब शेल्स होते हैं, ठीक है। एस सब शेल के अंदर जो ऑर्बिटल्स है वो वन है, सो ये सब शेल भी है और ये ऑर्बिटल भी है। इसका जो शेप है स्टूडेंट्स वो के, के, कैसा है, वो है स्फेरिकल शेप। नेक्स्ट है students P sub shell. P sub shell के अंदर three orbital which is P X P Y P Z और इसका ये शेप। डी सब शेल के अंदर five orbitals which is D X Y D Y Z D X Y X Z sorry और D X square Y square और डी जेड स्क्वायर और इसका ये शेप। इस तरह एफ सब शेल के अंदर सेवन ऑर्बिटल्स और इसकी शेप इधर रहने देते हैं, इसकी शेप और नेम्स कॉम्प्लिकेटेड है, सो इधर इतना काफ़ी है, सही है। सो।